बॉलीवुड के सितारे अपनी एक्टिंग के साथ साथ अपने लुक्स का भी खास ख्याल रखते हैं। वहीं सोशल मीडिया पर भी इनका लुक्स काफ़ी जाना जाता है। सोशल मीडिया के आ जाने से ये सितारे हर वक्त अपने फैंस के नज़रों में बने रहते हैं। ये स्टार्स चाहे घर हो या फिर एयरपोर्ट पर, उन पर हर वक्त कैमरों की नज़र बनी रहती है। और यही वजह है कि सितारे अपने लुक्स पर खासा ध्यान रखते हैं, क्योंकि अगर उनमें थोड़ी सी भी कमी दिखी तो ट्रोल होते देर नहीं लगती है। बॉलीवुड के इन सितारों को 50-60 की उम्र में भी जुल्फे लहराते देख फैंस यही सोचते हैं कि आखिर कैसे इस उम्र में भी इनके बाल इतने खूबसूरत घने हैं। तो आज हम आपको ऐसे ही एक्टर्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके घने बालों के आप दीवाने हैं, लेकिन असल में वो गंजे हैं और विग का इस्तेमाल करते हैं। कुछ एक्टर्स को देखकर ही पता चल जाता है कि उन्होंने विग का इस्तेमाल किया है, जबकि कुछ को पहचानना मुश्किल होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं साउथ सिनेमा के मशहूर सुपरस्टार रजनीकांत की। तो रजनीकांत को भला कौन नहीं जानता। साउथ में उन्हें भगवान की तरह पूजा जाता है। उनकी फिल्म को साउथ में शायद ही कोई व्यक्ति या फिर कोई इंसान होगा जो नहीं देखता होगा। रजनीकांत के चेहरे पर उनकी उम्र साफ झलकती है और उनके बाल भी झड़ चुके हैं। हालांकि थलाइवा यानी रजनीकांत फिल्म करने के दौरान नकली बालों का इस्तेमाल करते हैं। सबसे खास बात यह है कि जब रजनीकांत शूटिंग नहीं करते हैं तो वो अपने सामान्य लुक यानी कि जो उनका ओरिजिनल लुक है वो उसमें ही रहना पसंद करते हैं। बॉलीवुड के खलनायक यानी संजय दत्त कभी अपने लंबे बालों के लिए फेमस रहे हैं। उनकी घनी जुल्फों पर लड़कियां फिदा थी, लेकिन संजय दत्त भी उम्र के साथ अपने बालों को खोने लगे थे। उनका गंजापन साफ तौर पर देखा जा सकता था, लेकिन फिर संजय ने हेयर स्ट्रिप सर्जरी करवाई और दोबारा बालों को घना और सुंदर बना दिया। अपने डांस और एक्टिंग के चलते नाइन्टीज़ के सुपरस्टार रहे गोविंदा का फैन कौन नहीं रहा है, लेकिन गोविंदा के बाल भी तेजी से झड़ने लगे थे। उसके बाद अचानक वो बालों में नजर आने लगे। ऐसी रिपोर्ट्स है कि salman khan के कहने पर उन्होंने दुबई जाकर हेयर ट्रांसप्लांट करवाया था। गोविंदा फिल्मों में भले ना नजर आते हों, लेकिन उनके लहराते हुए बाल लोगों का ध्यान जरूर खींच लेते हैं। बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार को 40 साल की उम्र के बाद से ही बाल कम होने की समस्या होने लगी थी। ऐसी खबरें भी उड़ने लगी थी कि वो फिल्मों में विग का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अक्षय कुमार ने समय रहते ही फॉलिकुलर यूनिट ट्रांसप्लांटेशन का सहारा लिया और आज उनके सिर पर घने बाल हैं। ये सभी जानते हैं कि अक्षय खन्ना के कम ही उम्र में बाल झड़ गए थे और वो इस समस्या से लंबे समय तक परेशान भी रहे। इसके बाद वो जब भी घर से बाहर निकलते तो विग पहनते थे। उन्होंने कई फिल्मों में विग पहनकर एक्टिंग भी की है। वहीं अब salman khan की बात करें तो बॉलीवुड के भाईजान salman khan की भी उम्र बढ़ने पर बाल झड़ने लगे थे, लेकिन सलमान को पर्दे पर लंबे समय तक हीरो बने रहना था। ऐसे में उन्होंने हेयर ट्रांसप्लांट करा लिया था। आज भी सलमान के लुक्स पर लाखों करोड़ों लड़कियां फिदा हैं। वहीं टीवी पर कॉमेडी की दुनिया का मशहूर नाम कपिल शर्मा भी इसी फहरिस्त में शामिल है।
अगर आप कपिल के शुरुआती करियर की वीडियोस देखेंगे तो उनके सिर पर कम ही बाल नजर आते हैं। ऐसा कहा जाता है कि लेकिन मशहूर होने के साथ ही कपिल शर्मा ने हेयर ट्रांसप्लांट करवाया। कपिल पहले के दिनों की तुलना में अब ज़्यादा हैंडसम और स्मार्ट नजर आते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे सितारे जिन्होंने अपने लुक्स और अपना बुढ़ापा छुपाने के लिए उन्होंने अपने नकली बाल लगाए। इसको लेकर आपकी क्या राय है और आपके क्या विचार है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो इसे लाइक, शेयर और हमारे चैनल Bollywood Break को सब्सक्राइब करना ना भूलें।